बागवान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ आपका साथी orchardist Jittu Chauhan और आपका Facebook ब्लॉग पर स्वागत है। अभी पिछले दिन जो है, एक दिन पहले हिमपात हुआ और बार जो है बाकी समय में हम सभी बर्फ़ के साथ सेल्फी लेते हुए खुशी प्रकट करते हैं, लेकिन ऐसा पहली बार हुआ होगा शायद मेरे अपने बागवानी के करियर में ऐसा पहली बार हुआ है कि बर्फ़ गिरने पर हम लोग जो है, मैं खुद मायूस हूँ। दोस्तों, कारण से आप भी सभी परिचित हैं। बेमौसमी हिमपात, फ्लावरिंग हो चुकी थी, कैनोपी में लीफ फॉर्मेशन पूरी हो चुकी थी, पूरी कैनोपी जो है लीफ से भरी हुई थी, लोगों ने नेटिंग कर दी थी, antihail नेट्स इंस्टॉल कर दी थी। उसके बाद अमूमन जो है इतनी लेट अप्रैल के वो भी लास्ट वीक में स्नोफॉल वैसे अमूमन नहीं होता है। मेरे आ, मैंने कभी भी जो है स्नोफॉल इतनी late last week of April नहीं देखा है, ना मुझे याद है कि पिछली बार कब हुआ था, पर सुना है कि 2000 से पहले पचानवे से अट्ठानवे के बीच में कभी ऐसा एक बार हुआ है कि अप्रैल में बर्फ़बारी हुई हो। तो लेकिन इस बार की ये जो बर्फ़बारी है, इस बर्फ़बारी से खास करके जिन बागवान भाइयों ने ऑर्चर्ड्स में antihail नेट इंस्टॉल करी हुई थी, उनको जो है बहुत नुकसान हुआ है। पौधों की लीडर्स और ऊपर का जो स्कैफोल्ड है वो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हुआ है। ये माने कि जिस पौधे में टूट-फूट हुई है उसकी कैनोपी का लगभग 20% हिस्सा जो है वो टूटा हुआ है, और जो कि कैनोपी को वापस बनाना थोड़ा मुश्किल भी है, और यदि कैनोपी बन भी पाती है तो कम से कम चार या पाँच साल जो है वापस उस कैनोपी तक पहुँचने में अब लगेंगे। और इसके साथ साथ जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये कि पौधे को वापस रिकवर करने के लिए पौधे की जो टूटी हुई टहनियाँ हैं उनको किस तरह से जो है फंगस से या कैंकर से बचाया जाए, ये भी एक चुनौतीपूर्ण कार्य है। यही मेरा भी उद्देश्य है आज वीडियो के माध्यम से आप सबके साथ अपने विचार साझा करने का कि यदि मोटे टहने टूटे हुए हैं, हम ये मान के चले कि ए, एक इंच से मोटी टहनी अगर टूटी है तो उस टहनी को जो है काट कर उसको पूरा काटना पड़ेगा और काटने के बाद उसके ऊपर जो है वाइट लेटेक्स पेंट लगाना चाहिए। वाइट लेटेक्स पेंट में लगभग यदि दो लीटर वाइट लेटेक्स पेंट लेते हैं तो उसमें एक लीटर जो है पानी डाइल्यूट करना है और एक अच्छा मिश्रण जब बन जाता है तो फिर उसको जो है टहना काट करके उसके ऊपर जो है वाइट लेटेक्स पेंट लगा देना है। ये जो है एंटी फंगल का काम भी करेगा, धूप से भी बचाएगा, जो भी यूवी रेज पड़ती हैं उनको जो है ये वापस रिफ्लेक्ट करेगा और सालों साल जो है उस आ, उस वाउंड के ऊपर, उस घाव के ऊपर जो है पानी को अंदर रिसने नहीं देगा। तो आप जो है सभी बागवान भाइयों को मेरा ये सुझाव है कि आप कोई भी दूसरा पेंट, चाहे चौबाटिया पेस्ट है या कोई और पेस्ट आप बनाते हैं, उस पेस्ट से बचें, क्योंकि जो भी पेस्ट हमने आज तक बनाए हैं, कोई भी पेस्ट जो है कैंकर से बचाने में पूर्णतया सफल नहीं हो पाया है। ये हम सभी ने भी देखा है, आपने भी देखा है, मैंने भी देखा है पिछले कई वर्षों में। तो आप जो है वाइट लेटेक्स पेंट ही जो है इन वाउंड्स के ऊपर लगाएँ। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक इंच से पतली अगर कोई टहनियाँ है उसको आप देखें, यदि उसमें 40 परसेंट भी स्किन बची हुई है, आप अमूमन देखते हैं ये टहनी है, ये अगर टूटती है तो इस तरह से, तो ऊपर की जो स्किन है वो फट जाती है और नीचे की स्किन जो है उसमें रहती है। यदि वो उसमें 40 परसेंट तक अगर स्किन नीचे वाली रही है तो उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, उस टहनी की लेंथ को 50 परसेंट तक या 60 परसेंट तक काट करके 60 प्रतिशत हिस्सा उसका काट देना है, 40 प्रतिशत हिस्सा उस टहनी का लटकने देना है, ताकि वो जो 40 परसेंट स्किन नीचे से बची है उस 40 परसेंट स्किन से ही न्यूट्रेंट का फ्लो जो है आगे की तरफ जाए, उस बची हुई 40 परसेंट ब्रांच को जो है न्यूट्रेंट वहाँ से मिले तो वो ब्रांच जो है वो सर्वाइव करेगी। और पीछे जो फटा हुआ है, जो घाव है, उस घाव को हम थोड़ा साफ करके उसके ऊपर जो है वही वाइट लेटेक्स पेंट जो है लगा दें, जिससे कि जो है वो घाव भी भर जाएगा और जो ब्रांच है वो भी बनी रहेगी। ये ज़रूर है कि वो ब्रांच जो है अपनी जितनी उसकी क्षमता थी उसकी क्षमता से 40 परसेंट कम जो है वो क्रॉप देगी। लेकिन इससे जो है हम लोग प्लांट के ऊपर जो स्ट्रेस बनने वाला है, जो उसके ऊपर लीफ एरिया जो कम होगा, अब जो ब्रांचेस हम काटेंगे तो लीफ एरिया कम होगा, लीफ एरिया कम होने के कारण जो है फोटोसिंथेसिस भी कम होगा, तो कम न्यूट्रेंट, कम कार्बोहाइड्रेट बनेगा, कम भोजन बनेगा, जिसका जो है पौधे के ऊपर स्ट्रेस जाएगा। इसलिए हमको कोशिश करनी है जो भी पतली ब्रांचेस ऐसी हैं उन ब्रांचेस को फोर्टी परसेंट रख के सिक्सटी परसेंट काट के निकाल दें, फोर्टी परसेंट रख दें और उनको जो है वाइट लेटेक्स पेंट के साथ उसके वाउंड को फिल करेंगे और उसको जो है हम इस तरह से उसको ब्रांच को जो है हटा करके, कुछ भाग हटा करके बाकी जो है लीफ एरिया को जो है हम कम बहुत ज़्यादा कम होने से हम बचा सकते हैं। तो इस तरह से बागवान भाइयों, आपको यदि इससे रिलेटेड कोई भी आपके मन में प्रश्न है तो ऊपर डिस्क्रिप्शन में जो है एक लिंक दिया है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और लिंक के बाद, लिंक के ऊपर जाने के बाद एक फॉर्म खुलेगा। फॉर्म में अपनी डिटेल्स आपने डालनी है, मोबाइल नंबर, आपका नाम और साथ ही साथ आपका कोई अगर क्वेश्चन इसके बारे में या कुछ और भी बागवानी के बारे में वो क्वेश्चन आपने उसमें टाइप करके हमको जो है सेंड कर देना है। तो मैं अगले तीन दिन के बाद आपके प्रश्नों के उत्तर देने की जो है शत प्रतिशत कोशिश करूंगा। तो बागवान भाइयों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।